ग्रामिन छेत्रों में भले ही अभी कोरोना वैक्सिन को लेकर जागरूख तक कम है लेकिन सहरी छेत्रों में लोग जागरूख दिख रहे हैं तस्वीरे महागामा के प्लस्टू हाइ स्कूल की है जहां 18 वर्स चावालिस वर्स के युवाओं के लिए कोरोना टिका करन केंदर बनाया गया है जार्खन सरकार के एलान के बाद सभी युवाओं में खुसी उमल पड़ी थी कि अब उन्हें भी कोरोना टिका लगेगा और 14 माई आने से पहले ही सभी ने नियमवत अपना रेजिस्टेशन भी ऑनलाइन करवा लिया यहां तक तो ठीक था लेकिन जब युवाओं टिका लेने प्लस्टू स्कूल पहुंचे तो वहाँ पर कोवी शिल्ड का टिका खतम हो चुका था जिसके बाद कई घंटों से इंतजार कर रहे युवा और महिलाओं का गुस्सा फूट गया और वेक्सिनेशन सेंटर पर हंगामा मचाने लगी उसी वक्त मौके पर महागामा अनुमंटल परादीकारी जीतेंदर कुमार देव वहाँ पहुंचे और स्वास्त कर्मियों एवं तिका करण करवाने वालों से मामले का जायजा लिया जिसके बाद सभी स्वास्त कर्मियों को जमकर फटकार लगाई गई जिसका असर दिखा और आदे घंटे के अंदर कोवी शिल्टी का उपलब्द कराया गया और लोगों ने टीका लिया कि क्या चीज को लेकर के सरज कुछ हंगामाटाच से हो इस जैसा कि आप जानाद है कि यह प्लस तू राजनादन हाई स्कूल में वेक्सिनेशन चेंटर बनाए गया है कल इसका बगाटन हुआ था और कल एक सो जो लोग में है तिन प्लस वाले उनका वेक्सिनेशन भी हुआ सब्सक्राइशन में भी कुछ प्रॉब्लम्स हो रहे थी ऐसा कुछ नहीं है फोड़ा सब्सक्राइशन में भी कुछ प्रॉब्लम्स हो रहे थी कर दो कि थोड़ी तो प्रॉब्लम्स हो गया मैंने खुद इस्टाट कर रहा है मैंने अपनी उपस्ति भी स्टाट कर रहा है तब आनों की आत्मा कुछ वेक्सिंटी इस्टाट हो गया